प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल StudyWithPradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हम लोग सुपर ऑब्जेक्टिव सीरीज कर रहे हैं और इस सुपर ऑब्जेक्टिव सीरीज में आज जो चैप्टर लिया गया है वह चैप्टर है plant kingdom, क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर थ्री plant kingdom से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं। मुझे उम्मीद है कि आप पूरी एनसीईआरटी पढ़ चुके होंगे और इस सीरीज में लिए गए सभी क्वेश्चन के आंसर आप देने में कैपेबल हैं, सक्षम हैं, आप दे सकते हैं। आप लास्ट में कमेंट करके बताइएगा कि आपके कितने आंसर सही हुए, कितने आंसर आपको आ रहे थे और आप कितने मन से एनसीईआरटी पढ़े थे। ये इसी का प्रमाण है, प्रूफ है। इसमें एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है जो इसका आंसर एनसीईआरटी में नहीं है। आप एनसीईआरटी कितने मन से पढ़े थे ये इसका प्रूफ आपको बताएगा कि इस वीडियो के लास्ट में आप बताएंगे कितने क्वेश्चन आप सही किए। पचासी क्वेश्चन लिए गए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन इस सीरीज का। पहला क्वेश्चन आपका है, which of the following propagate through leaf tips. कह रहा है कौन ऐसा है जिसमें प्रोपेगेशन होता है लीफ के टिप के माध्यम से। तो किसमें लीफ के टिप के माध्यम से प्रोपेगेशन होता है, आप पढ़े हैं, आप बताइए, जल्दी से बताइए आंसर कौन सा सही हो सकता है। ए वाले का आंसर, फर्स्ट का आंसर कौन सही हो सकता है, तो आप कहेंगे वॉकिंग फर्न। कौन है? वॉकिंग फर्न, वॉकिंग फर्न, ठीक। Angiosperm have dominated the land flora primarily because of their. फिर से देखते हैं, angiosperm have dominated the land flora primarily because of their. कह रहा है जो इसके प्राइमरी में पाए जाने वाले प्लांट थे उससे सबसे डोमिनेंट फ्लोरा कौन है, एंजियोस्पर्म है। क्योंकि क्यों ऐसा है तो इसके बारे में आपको बताना है। आंसर चार दिए गए हैं, आप पढ़ सकते हैं, आपको आसानी से दिख रहा है, आप पढ़ सकते हैं, पढ़ करके अपने आंसर कर सकते हैं। Property of producing large number of seed, second है nature of self pollination, third है डोमेस्टिकेशन बाय मैन और फोर्थ है power of adaptability in diverse habitat. मुझे उम्मीद है कि आपका आंसर सही जा रहा है। जी हाँ, आप सही बता रहे हैं, power of adaptability of diverse habitat, ये इसका कैरेक्टर है जिसकी वजह से यह क्या है, सबसे डोमिनेंट फ्लोरा माना जाता है। कारण ये है, जैसे मान लीजिए एल्गी ले लेते हैं, सिर्फ वाटर में होगा, सैडी प्लेसेस में होगा, ब्रायोफाइटा लैंड और वाटर दोनों की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन ये कहीं पे भी उग सकता है। तो ये इसका एक क्या है, एडवर्स कंडीशन है, एडवर्स हैबिटाट में रहने का एडेप्टेबिलिटी जो है यही इसका एडवांस कंडीशन है किसकी, एंजियोस्पर्म की। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इसका आंसर जानते थे। Which of the following is not the feature of gymnosperm. कह रहा कौन ऐसा है जो जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है। Not the feature of gymnosperm, gymnosperm का फीचर नहीं है, नॉट लगा हुआ है, आप आंसर करिए, जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है। Parallel venation, perennial plant, distinct branch, long and short branch, और एक ऑप्शन और है आपका, ये ऑप्शन नीचे चला गया है।
तो चार ऑप्शन है, आंसर करिए आप यहाँ पे। पैरेलल बिनेशन है, पेरिनियल प्लांट है, और यहाँ पे नॉट लगा हुआ, which of the following is not the feature of gymnosperm. Gymnosperm का फीचर नहीं है, तो जल्दी से बता दीजिए। जाइलम विथ फ्लोएम फीचर नहीं है, जाइलम विथ फ्लोएम जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है। Xylem with phloem, xylem with vessels, xylem with vessels जो है जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है, जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है। कौन? जाइलम विथ वेसल्स, ये जिम्नोस्पर्म का फीचर नहीं है। क्लियर हुआ? चलिए, in Cycas pollination take place, TGT का सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, आंसर आप ही करेंगे, हम नहीं करेंगे, आप प्रैक्टिस पेपर सॉल्व कर रहे हैं, इसका आंसर तो हम नहीं बताने वाले हैं। In Cycas pollination take place in, ये आंसर तो बहुत आसान है, जल्दी से आंसर करिए। कौन होगा? थ्री सेल्ड स्टेज। कौन होगा? Three celled stage. Which differentiate leaf of dicot from monocot, कह रहा है ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जिसपे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे पत्ती को, लीफ को, डाइकाट और मोनोकाट के बीच में, बताइए। ऑप्शन आपके सामने, पैरेलल बिनेशन है, differentiate, differentiation of palisade and spongy parenchyma है, stomata only on upper side है, stomata both on upper and lower side. Answer करिए कौन सही है। Which differentiate leaf of dicot from monocot, जल्दी से बताइए आंसर कौन सा सही है। तो differentiation of palisade and spongy parenchyma. Next question, first vascular plant is, कहला पहला वास्कुलर प्लांट बताना है। फर्स्ट वास्कुलर प्लांट इज, कौन सा पहला वास्कुलर प्लांट है जिसमें वास्कुलर बंडल पाए जाते थे, तो आपको बताना है। आंसर आपके पास है थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और स्पर्मेटोफाइटा। तो आंसर करिए कौन सा आंसर है। टीजीटी वालों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो आप कहेंगे टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा में फर्स्ट टाइम वास्कुलर बंडल दिखाई देता है। लिविंग फॉसिल्स इज, किसे लिविंग फॉसिल कहा जाता है? Important question TGT and PGT दोनों के बिहाफ पे आप बताएंगे लिविंग फॉसिल किसे कहा जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिखाई पड़ रहे हैं, चारों ऑप्शन में आपको बताना है कि लिविंग फॉसिल किसे कहा जाता है। साइकस रिवोल्यूटा को, किसको कहते हैं? साइकस रिवोल्यूटा को। चलिए, which one of the following contain xylem vessels, कह रहा कौन ऐसा है जो जाइलम वेसल्स को रखता है, कौन ऐसा है जो अपने पास जाइलम वेसल्स को रखता है, ये किसका फीचर है आपको बताना है। Bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm. Answer करिए कौन सही है, तो आप तुरंत कह देंगे कि एंजियोस्पर्म का यह बेसिक कैरेक्टर है। चलिए, टॉप से Top shaped multiciliated male gamete and the mature speed which bears only one embryo with two dicotyledons are characteristic feature of. कह रहा है top shaped multiciliated male gamete and the mature speed which bears only one embryo with two cotyledons are characteristic feature of. यह किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है आपको ये बताना है। साइकस का, पॉलीपेटलस एंजियोस्पर्म का, कोनिफर्स का और जिम्नोपेटलस एंजियोस्पर्म का। तो आंसर करना है कौन सा आंसर यहाँ पे सही है, आप कहेंगे कौन सा आंसर सही है तो आपका हो जाएगा कोनिफर्स का। किसका? कोनिफर्स का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। इन ए मॉसेस द स्पोरोफाइट, कह रहा है इन ए मॉसेस, मॉसेस में स्पोरोफाइट होते हैं। इन ए मॉसेस स्पोरोफाइट क्या है आपको बताना है। द स्पोरोफाइट क्या है? Manufactures food for itself as well as for the gametophyte, या बी वाला ऑप्शन सही है, is partially parasite on the gametophyte, या थर्ड वाला ऑप्शन सही है, produce gametes that give rise to the gametophyte, या फोर्थ ऑप्शन सही है, arises from a spore producing from the gametophyte. Answer बताइए कौन सा आंसर सही है। आंसर आपका सही होगा is partially parasite on the gametophyte. मैं आपको एक बता दूं कि इस क्वेश्चन का मेन उद्देश्य है कि आप एनसीईआरटी को एक बार पढ़ चुके हैं, मैं जानता हूं दो बार पढ़ चुके होंगे, अच्छी बात है। अब आपको ये देखना है कि एनसीईआरटी में ये सभी क्वेश्चन तो हैं, तो फिर आपने एनसीईआरटी में कितना लर्न किया जो आपको यहाँ से पता चलेगा, और किस तरह का प्रश्न बनता वो यहाँ से पता चलेगा। ठीक, तो इस तरह से आप एनसीईआरटी पढ़ते रहिए या क्वेश्चन करते रहिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं आप, शिल्पी के हिंदी वाला प्रैक्टिस पेपर आपका स्टार्ट होने वाला है। ठीक, प्रीवियस ईयर practice paper daily दो दो ठो आप करते हैं, एक आप करते हैं किसका जल्दी बता दीजिए, बॉटनी का, एक करते हैं जूलॉजी का। तो लगातार आपकी क्लास आगे बढ़ रही है। टारगेट ये है कि 31 जुलाई से पहले आपका पूरा कोर्स कंप्लीट कर दिया जाएगा। बस आपकी हेल्प चाहिए, आपकी मदद चाहिए, आपका सहयोग चाहिए, आपका प्यार चाहिए, आपका स्नेह चाहिए। बस आप लगातार अपने दोस्तों तक प्रसारित करते रहिए, चैनल को लाइक कर दिया करिए, कमेंट कर दिया करिए, जिससे थोड़ी सी एनर्जी बनी रहती है। और तो हम आपसे कुछ मांग नहीं रहे हैं, तो आप इतना जरूर किया करिए, प्रत्येक दिन सीरीज देखा करिए, टाइम निकालिए एक घंटे दो घंटे, और इस सीरीज को देखेंगे तो आपको बहुत सारी बेनिफिट होने वाली। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Conifers differs from grasses in the, कह रहा कोनिफर्स ग्रासेस से अलग होते हैं इन द किसके बिहाफ पे, तो आपको बताना किसके बिहाफ पे कोनिफर ग्रासेस से अलग होते हैं, बताइए आंसर बताइए।
Formation of endosperm before fertilization, पहला ही आंसर सही है आपका। Formation of endosperm before fertilization, ये आपका कोनिफर्स डिफर है किससे? ग्रासेस से। चलिए, mosses peat is used as a packing material for sending flower and live plant to distinct place. कह रहा है जिंदा प्लांट को, जीवित प्लांट को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने में या किसी मटेरियल को पैक करने में मॉसेस का उपयोग किया जाता है, मॉसेस पीट का उपयोग किया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है ये आपको बताना है। चलिए, इट इज हाइग्रोस्कोपिक, ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि ये क्या होता है, हाइग्रोस्कोपिक होता है। कौन? पीटेड, पीट मास जो होता है, मॉसेस पीट जो होते हैं क्या होते हैं, हाइग्रोस्कोपिक होते हैं। क्या होते हैं? हाइग्रोस्कोपिक होते हैं। एनसीईआरटी की मिडिल लाइन में लिखा गया मॉसेस जाके पढ़िए, वहां पे इसके बारे में डिस्क्रिप्शन दिया गया है। चलिए आगे देखिए, which of these is mismatched, कह रहा कौन ऐसा है जो मिसमैच है, यानी मैच नहीं किया हुआ, उसका आंसर आपको करना है कि कौन ऐसा है जो मैच नहीं किया, किया हुआ है, बताइए। फेनरोज, बिजबल, जिम्नो, नेकेड, ब्रा, ब्रा, देखो एक एक लिखा गया, जैसे फेनरोगेम, फेनरोस्पोर या फेनरोगेम्स बिजबल होते हैं, ठीक। उसके बाद जिम्नोस्पर्म नेकेड होते हैं, ब्रायोफाइटा लीवरवर्ट उससे रिलेटेड है, ट्रैकिया विंड पाइप से रिलेटेड है। उसके बाद कह रहा है कि क्रिप्टोसोम कंसेल्ड। तो अब आपको बताना है कौन ऐसा है जो एक दूसरे से मैच नहीं कर रहा है। एक टेबल इधर है और एक टेबल इधर है, तो इसमें कौन मैच नहीं कर रहा है ये आपको बताना है, मिसमैच को बताना है, मिसमैच को बताना है। ई वाला ऑप्शन आपका क्या है, गलत है। चलिए, which one of the following is called maiden hair fern, कह रहा किसको मेडन हेयर फर्न कहा जाता है, आपको बताना है। Which of the following is called maiden hair fern, आपको बताना मेडन हेयर फर्न किसे कहा जाता है, तो आप बता देंगे एडिनेटम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? एडिनेटम को कहा जाता है, एडिनेटम को कहा जाता है। In the classification of plant, plant के क्लासिफिकेशन में द टर्म कौन सा, क्लाडिस्टिक्स, क्लाडिस्टिक टर्म किसके लिए उपयोग किया जाता है, क्लाडिस्टिक टर्म किसके लिए उपयोग किया जाता है, हमने आपको बताया है। जल्दी बताइए क्लाडिस्टिक टर्म किसके लिए उपयोग किया जाता है, ये आपको कई बार बताया गया है। क्लाडिस्टिक टर्म किसके लिए उपयोग किया जाता है, जल्दी से बता दीजिए। फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन के लिए। किसके लिए उपयोग किया जाता है? फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन के लिए।
In gymnosperm the pollen chamber represent, gymnosperm में पॉलन चैम्बर किसको रिप्रेजेंट करते हैं आपको बताना है। The pollen chamber represent, pollen chamber represent करते हैं किसको, तो यही आपका आंसर है। आप बताइए किसको रिप्रेजेंट करते हैं, तो आप कहेंगे a cavity in the ovule, a cavity in the ovule in which pollen grains are stored after pollination. कह रहा है cavity in the ovules in which pollen grains are stored after pollination. चलिए, in the prothallus, in the prothallus of vascular cryptogams the antherozoids and egg mature at different times as a result. कह रहा है in the prothallus of a vascular cryptogams the antherozoids and eggs mature at different time as a result. आपको इसका आंसर बताना क्या होगा, तो जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर हो जाता है self fertilization is prevented, self fertilization is prevented. चलिए, incorrect, incorrect character of brown algae is, brown algae का कौन सा कैरेक्टर यहाँ पे इनकरेक्ट है यानी सही नहीं है, कौन सा कैरेक्टर ब्राउन एल्गी का यहाँ पे इनकरेक्ट है, जल्दी से बताइए। इनकरेक्ट कैरेक्टर ब्राउन एल्गी का कौन सा है, आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर आपके ऑप्शन दिख रहे हैं चार के चारों, बहुत आसान क्वेश्चन है। आप जाएंगे एल्गी पढ़ेंगे तो एल्गी में एक चार्ट बना है, उस चार्ट में सारी चीज़ें लिखी गई जो यहाँ पे ऑप्शन में लिखी गई। तो यहाँ पे पहला ही प्रेजेंस ऑफ क्लोरोफिल ए और बी, ए आपका किसका है, ब्राउन एल्गी का नहीं बल्कि किसका, ग्रीन एल्गी का है, यही इनकरेक्ट ऑप्शन है, बाकी सभी के सभी सही हैं। या सबस्ट्रेट से चिपक जाता है ये भी सही है, इसमें क्लोरोफिल ए और सी पाए जाते हैं ये भी सही है, इसमें प्रेजेंस ऑफ फाइकोसैंथिन होता है ये भी आपका सही है। तो यहाँ पे ए आपका ऑप्शन क्या होता है, गलत है, किसके लिए है, ये है आपके ग्रीन एल्गा के लिए। चलिए, फाइटोप्लैंक्टन्स आर, फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, बताइए आंसर, आंसर करिए जल्दी fast. Phytoplanktons are, answer fast करिए, 20 का do answer fast. Phytoplanktons are autotrophs, कैसे होते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं। चलिए next, pollen grains in Pinus are, pollen grain in Pinus are, pollen grain Pinus का कैसा होता है, बिस्किट टाइप का होता है। Pollen grain in Pinus are, जल्दी बताइए, pollen grain in Pinus are, very important question. Pollen grain in Pinus, Pinus sorry Pinus are, Pinus का पॉलन ग्रेन कैसा होता है, बाइस्केट टाइप का होता है या बिस्किट टाइप का होता है। चलिए, in which of the following feature Cycas resembles with angiosperm, कह रहा वह कौन सा ऐसा फीचर है जिसमें साइकस एंजियोस्पर्म से रिजेंबल करता है यानी रिश्ता रखता है, जल्दी से बता दीजिए कौन सा ऐसा फीचर है। Pollen tube is the carry of the male gamete, जिसमें पॉलन ट्यूब क्या करता है, मेल गैमीट को कैरी करता है। Next, चलिए, in which plant the body represent gametophyte phase and bears haploid gamete. In which plant the body represent gametophytic phase and bears haploid gamete. आपको इसको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा, तो जल्दी से बताइए। In which plant the body represent gametophyte phase and bears haploid gamete. तो आप कहेंगे ये किसमें होता है? रिक्सिया में। रिक्सिया में किसमें होता है? रिक्सिया में होता है। The system of classification which implies numerical method to evaluate the similarities and differentiate between the species is known as. The system of classification which implies numerical methods to evaluate the similarities and differentiate between the species is known as. इस स्पीसीज को क्या कहते हैं आपको बताना है, इसको क्या कहा जाता है, जल्दी से आंसर करिए। बायोसिंथेटिक्स कहते हैं या क्या कहते हैं, जल्दी से बताइए, या साइटो क्या कहते हैं, साइटोटॉक्सोनॉमी कहते हैं, या फेंटिक्स कहते हैं, क्या कहते हैं, फेनेटिक्स कहते हैं, फेनेटिक्स कहते हैं। सही आंसर कौन है? फेनेटिक्स है। चलिए, which of the following occur both in fresh as well as marine water. कह रहा वो कौन है जो फ्रेश और मैरीन वाटर दोनों में पाया जाता है। यहाँ पे तीन एल्गी के नाम लिखे गए हैं, आपको बताना है फ्रेश और मैरीन दोनों में पाया जाता है, जल्दी से बता दीजिए। ओडोगोनियम है, क्लेडोफोरा है, स्पायरोगायरा है। आंसर आपको करना है कौन सा आंसर सही है, तो क्लेडोफोरा ये फ्रेश और साल्टी वाटर दोनों में पाया जाता है। Cladistic is the system of, cladistic is the system of phylogenetic classification. कैसा सिस्टम है? फाइलोजेनेटिक क्लासिफिकेशन है। Double, dual fertilization, dual fertilization is found without any exception in. कह रहा डबल फर्टिलाइजेशन जो होता है आपका, दोहरा निषेचन जो होता है, यह विदाउट एक्सेप्शन मतलब बिना किसी एक्सेप्शन के किस में पाया जाता है, तो ये किसका सिम्टम है? एंजियोस्पर्म का। किसका सिम्टम है? एंजियोस्पर्म का। किसका सिम्टम है? एंजियोस्पर्म का। चलिए, naked seed of gymnosperm meant for absence of which of the following. कह रहा है नेकेड सीड जो होता है जिम्नोस्पर्म का, इसमें कौन सा पार्ट एब्सेंट होता है आपको ये बताना है। नेकेड सीड का कौन सा पार्ट एब्सेंट होता है आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर करना है आपको। आंसर करिए तो यहाँ पे आपका आ जाएगा सीड कोट, इंटेगुमेंट, एम्ब्रियोसैक, यहाँ पे तो कोई नहीं है, तो इसमें आपका नन ऑफ दीज ऑप्शन हो जाएगा, ये तो कोई नहीं होता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। No systematic introduced by Sir Julian Huxley is also called. कह रहा जो नया सिस्टमेटिक फीचर आया, जो नया सिस्टमेटिक दिया गया, क्लासिफिकेशन दिया गया, उसे किसने दिया? Sir Julian Huxley is also called. इसको क्या कहते हैं आपको बताता है। जूलियन हेक्सले द्वारा या सर जूलियन हेक्सले द्वारा दिए गए क्लासिफिकेशन को क्या कहते हैं आपको ये बताना।
बायोसिस्टमेटिक्स कहते हैं। चूज द रॉन्ग पेयर, आपको गलत पेयर को चूज करना है। हिपैटिकोप्सिडा, हिपैटिकोप्सिडा, लिकोप्सिडा, ब्रायोप्सिडा, टेरोप्सिडा और स्फेनोप्सिडा में आपको बताना है कौन गलत है। तो इधर है हिपैटिकोप्सिडा में मार्केंसिया, लाइकोप्सिडा में सिलेजिनेला, ब्रायोप्सिडा में एंथ्रोसिरास, टेरोप्सिडा में आपका कौन है ड्यूरोप्टेरिस है, और स्फेनोप्सिडा में आपका क्या इक्विसिटम है। अब आपको बताना कौन गलत है। टेरोप्सिडा का ड्यूरोप्टेरिस जो है ये आपका गलत है। चलिए, In which one of the following male and female gametophyte do not have free living independent existing? कह रहा in which one of the following male and female gamete do not have free living independent existing, तो कौन ऐसा है जिसमें क्या, in which one of the following male and female gamete gametophyte do not have free living independent existence. तो इसका आपको आंसर करना, जल्दी से आंसर करिए कि इसका आंसर क्या होगा आपका। तो जल्दी से आंसर कर दीजिए कि इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बता दीजिए। इसका आंसर होता है आपका कौन, सिड्रस। कौन होता है, Cedrus. Which one of the following is heterosporous, which one of the following is heterosporous, Adiantum, Equisetum, Dryopteris और सेल्विनिया। तो आपको बताना कौन सा इसमें हेट्रोस्पोरस है। In which of the following all listed genera belonging to the same class of algae, in which of the following all listed genera belonging to the same class of algae, एक ही सेम क्लास से बिलोंग करने वाले जनरा के बारे में आपको बताना है, जिसका क्लास सेम हो और सभी जनरा एक हो तो उसके बारे में बताना है कि सेम क्लास से बिलोंग करने वाले जनरा के बारे में बताना है। चलिए आंसर करिए, यहाँ पे एल्गी के जनरा के बारे में बताना है। वॉलबॉक्स, स्पायरोगायरा और Chlamydomonas. Both chlorophyll A and B is present in, कह रहा क्लोरोफिल ए और बी किसमें पाया जाता है, क्लोरोफाइसी में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है, क्लोरोफाइसी में पाया जाता है। तो ये आपका आंसर हो गया। और इसके बाद नेक्स्ट है आपका which of the following is called amphibian of plant kingdom. कह रहा किसको इसमें से एम्फीबिया ऑफ plant kingdom कहा जाता है, तो आप कह देंगे किसको कहा जाता है, ब्रायोफाइटा को कहते हैं। किसको कहते हैं, ब्रायोफाइटा को कहते हैं। आज की सीरीज को हम लोग यहीं रोकते हैं और इसके बाद नेक्स्ट सीरीज में हम लोग आगे चर्चा करेंगे 37 क्वेश्चन नंबर से लेकर के 85 क्वेश्चन नंबर तक का। तो आप बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। इस सीरीज को यहाँ रोकने का दो पर्पज है। एक पर्पज ये है कि कुछ टाइम हो गई, कुछ काम करना है, और दूसरा पर्पज ये है कि जो है वीडियो की लेंथ भी बहुत बड़ी हो गई, लगभग ट्वेंटी मिनट हो चुका है, ट्वेंटी टू मिनट। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसको कवर करते हैं और शाम को आपको एक वीडियो और मिल जाएगा आपका जूलॉजी वाला, एस्केरिस से रिलेटेड क्वेश्चन करना, तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, जय हिंद।